यह बाइबल इन्वानियर का हिंदी प्रकरण है, 196 विवां दिन, अपने हृदय को नरम और अपने पैरों को कड़क कीजिए। कानों ना मानने वाला शेत्र था, जो कि ना तो चाइना ना ही हौंग कॉंग के द्वारा नियंद्रित किया जाता था। यह ड्रग लेने वाले गैंग और वैश्याओं की उंची बस्ती थी। उन्होंने लिखा। वहाँ पर अब कोई रोना, कोई मरत्यू या दर्द नहीं था। बिमार चंगे होते थे, व्यसनी मुक्त होते, भूके तरप्त किये जाते, वहाँ पर अनाथों के लिए परिवार था। बेघरों के लिए घर और जो शरम से जीते थे उनके लिए नया सम्मान था। मुझे नहीं पता था कि कैसे पूरा करना है, लेकिन दार्शनिक जोश के साथ मैंने सोचा कि वाल्ड शहर के लोगों को उससे मिलाओं जो यह सब बदल सकते हैं। जैकी पुलिंगर ने लगभग आधी शताबदी वैशियाओं नशे के विसनी और गैंग के सदसियों के साथ काम करते हुए बिताया। बिना नींद, भोजन और आराम के दूसरों की सेवा करती है। परमेश्वर चाहते हैं कि हमारे हृदे कोमल हों, प्रेम और करुणा का हृदे, लेकिन यदि हमें विश्व में कोई प्रभाव बनाना है, तो यहा हमारे पैरों को कठोर करेगा, जैसा कि हम कठोर रास्ते से गुजरेंगे और चुनौतियों का सामना करेंगे। नीती वचन, 17 का 5 से 14, दूसरों के लिए प्रेम। यदि आपके पास परमेश्वर के द्वारा कोमल बनाया गया एक रदय है, तो आप अपरिहारी रूप से दूसरों के प्रती प्रेम को दर्शाएंगे। हमारा लक्ष होना चाहिए कि एक ऐसा जीवन जीएं जो प्रेम को प्रमोट करता है। गरीबों के प्रती आपका बरताव परमेश्वर के प्रती आपके बरताव को दर्शाता है। जो निर्दन को ठटों में उडाता है वह उसके करता की निंदा करता है। परमेश्वर के लोगों के रूप में हम गरीबों के साथ मितरता और उनकी सेवा के लिए बुलाए गए हैं। अपने परिवार से प्रेम करें। गनिष्ट मितरों के बीच में प्रेम बहुत ही मूलिवान है। अपने मितरता की रक्षा करें। इसका अर्थ है जल्दी से बुरा ना मानना या दुरभावना ना रखना। जो दूसरे के अपराद को ढाप देता वहाँ प्रेम का खोजी ठहरता है। परन्त जो बात की चर्चा बार-बार करता है वहाँ परम मितरों में भी फूट करा देता है। इश्व हम से कहते हैं अपने शत्रों से प्रेम करो। एक कोमल हरदे आलोचना को लेने के लिए तैयार रहता है। चाहे यह एक मितर से आए या एक शत्रु से एक गुड की समझने वाले के मन में जितनी गड़ जाती हैं उतना सौ बार मार खाना मूर्ख के मन में नहीं गड़ता। नीतिवचन सत्रा कदस। वादविवाद से बचने के लिए सभी प्रयास करें। जगड़े का आरंब बांद के छेद के समान है। जगड़ा बढ़ने से पहले उसको छोड़ देना उचित है। से तीन के आठ तक परमेश्वर के लिए प्रेम इससे अंतर नहीं पड़ता है कि बाहर क्या हो रहा है यदि हमारे पास एक कोमल हृदय नहीं है यहां पर पॉलूस हृदय की महत्ता को देखते हैं वह समझाते हैं कि यहां योजना बनाई गई थी कि यहुदी परमेश्वर के चुने हुए लोग परमेश्वर के साथ एक संबद में चलें इसलिए उन्हें नियम दिया गया वे परमेश्वर की इच्छा को जानते थे वे अंधों का अगवा और अंधकार में पड़े हुओं की ज्योती और बुद्धी हीनों के सिखाने वाले और बालकों का उपदेश परमेश्वर के नियम को मानने में असफल हो गए। परमेश्वर के लिए हरदय महतपूर्ण है, हर व्यक्ति जिसके हरदय में पवितरात्मा रहते हैं, उसी उत्तराधिकार को ग्रहन करता है, जैसा कि पुराने नियम में यहुदी करते थे, इसमें हर सच्चा मसी शामिल है। वचन सौपे गए थे, कितनी महान सुविधा, किन्तु अब आपके पास उनकी तरह केवल पवितर शास्तर में परमेश्वर का वचन ही नहीं है, आपके पास इश्वर का वचन और संपूर्ण नया नियम है, आपके पास और भी अधिक बड़ा लाब है। रोमियों में आगे वह इसे संख्शेप में समझाएंगे। इस बीच वह उस वादविवाद से निपटते हैं जो उनके विरोधियों ने उनके विरुद कहा था। वह फिर से परमेश्यूर की वफादारी पर जोर देते हैं। यहां तक कि जब हम बेइमानी करते हैं तब भी परमेश्यूर हमारे प्रति वफादार रहते हैं। बुराई करने के द्वारा इस चीज का लाब लेना बेतु की बात होगी। इसके बजाए परमेश्वर की वफादारी हमें उत्साहित करती है कि उनके प्रती हम वफादार रहें परमेश्वर आज मेरे हरदे को अपनी आत्मा से प्रेम और करुणा से भर दीजिए हर उस व्यक्ति के प्रती जिससे मैं मिलता हूँ आपका धनिवाद क्योंकि आपने हम पर परमेश्वर के वचन के साथ भरोसा किया है आज मेरे सहायता कीजिए कि आपके प्रती वफादार बनो पुराना नियम आमोस एक का एक से दो के सोला तक कठोर पैर परमेश्वर के लोगों के हृदे कोमल और पैर कठोर अवश्य हुई होने चाहिए जो गरीबों और लाचारों के लिए काम करने के लिए तैयार हो अन्याय के विरुद लड़ने और कुछले हुओं के लिए खड़े रहने के लिए तैयार हो यह इसराइल और यहुदा के लिए महान सम्रद्धी का एक समय था लेकिन भौतिक सम्रद्धी हमेशा परमेश्वर की आशिश का एक चिन नहीं है इस समय यह असंतोष, भ्रष्टाचार, अनातिकता और भयानक अन्याय में बदल गया था आमोस एक भविश्वक्ता है, वह एक याजक या एक नियुक्त सेवक नहीं थे वह एक भेजे गए व्यक्ति थे, एक भेड को चरवाहा जो सम्रद्धी, सामर्थ और पद्वी के द्वारा मोहित नहीं थे वह दलितों और पीडितों को बचाने वाले और सुविधा में रहने वाले ऐसे अमीरों पर दोश लगाने वाले व्यक्ति थे जो अन्याय और अतियाचार करने के लिए परमेश्वर के नाम का इस्तेमाल कर रहे थे पॉलूस प्रेरीत की तरह आमोस नास्तिक और धार्मिक दोनों के विरुद परमेश्वर के नियाय की घोशना करते हैं वह नास्तिक से शुरुवात करते हैं जो नियम के बाहर पाप करते हैं इसराइल के पड़ोसी राजियों ने भयानक पाप किये उनकी अत्यधिक क्रूरता और भयानक सताव के लिए उन पर दोश लगाया गया लोगों को दास बनाने और दासों का व्यापार करने के लिए कोई दयाना दिखाने के लिए गर्भिनी स्त्रीयों का पेट चीर डालने और मरेहुँओं को अपवित्र करने के लिए ऐसे भयानक पापों के लिए आमोस परमेश्वर के क्रोध को बताते हैं आमोस और पॉलूस दोनों एक स्वाभाविक नियम के लिए विवाद करते हैं यदिपी अगर उनके पांस परमेश्वर का लिखा हुआ वचन नहीं है तो एक स्वाभाविक नियम है जो उनके हृदय पर लिखा हुआ है वे जानते हैं कि कुछ चीजें गलत है यह प्रभावी रूप से वह आधार था जिस पर नाजजी लीडर्स पर दूसरे विश्विध के बाद नुरेंबर्ग पर दोश लगाया गया था पौलूस की तरह आमोस कहते हैं कि परमेशुर के लोग जिनके पास लिखा हुआ नियम है उनका और भी कड़ा नियाए होगा आमोस अन्यजातियों के नियाए से निकल कर यहुदा और इसराइल के नियाए पर आते हैं क्योंकि उन्होंने परमेश्वर के प्रगटी करण को नकार दिया मेरे नियमों को मानना अस्विकार कर दिया यदि पी परमेश्वर ने उनके पक्ष में कारे किया मैं हमेशा तुम्हारी और था वे उनके नियमों को मानने में असफल हो गए विशेश रूप से परमेश्वर के लिए यह बात महतोपून थी कि गरीबों और जरूरत मंदों के प्रती उनका बरताव कैसा था उनके हरदय कठोर हो गए थे उन्होंने निर्दोश को रुपिय के लिए और दरिद्र को एक जोडी जूते के लिए बेच डाला था वे कंगालों के सिर पर की धूल का भी लालच करते थे और नम्र लोगों को मार्ग से हटा देते थे वे दासत्व और यौन संबंधी पाप भी करते थे जब यह सब चल रहा था वे हर एक वेदी के पास बंधक के वस्तर पर सोते थे और दंड के रुपे से मोल लिया हुआ दाखमदूप अपने देवता के घर में पी लेते थे परमेश्वर के लोगों के पाप अविश्वासियों जितना भयानक नहीं था फिर भी उनके विरुद नियाय तीक्षन होगा क्योंकि परमेश्वर ने उन्हें महान रूप से आशिश दी है हमें अपने आपको बधाई नहीं देनी है कि हमारे पाप दूसरों से कम है शायद से हमारे पाप कम हो लेकिन वह परमेश्वर के नजरों में उतनी ही बड़े हो सकते है शमा और अनुग्रह के लिए परमेश्वर का धनिवाद दीजिए जो हम इश्व से ग्रहन करते है परमेश्वर हमारे विश्व में अत्यधिक गरीबी के मामलों और अन्याय के प्रती हमें करुणा और प्रेम का कोमल हृदे दीजिये और कठोर पैर और साहस दीजिये कि बाहर जाकर इसके विशव में कुछ कर सकें नीती वचन 17 का चे बाल बच्चों की शोबा उनके माता पिता है नीती वचन 17 का चौदा जगड़े का आरम बान के चेद के समान है जगड़ा बढ़ने से पहले उसको छोड़ देना उचित है जब जगड़ा हो रहा है तब अंतिम शब्द कहने का प्रलोबन आता है असहमती आसानी से बढ़ सकती है यह नीती वचन कहता है मामले को कतम करो इसे जाने दो और आगे बढ़ो आज का वचन जो दूसरे के अपराद को ढाप देता वो प्रेम का खोजी टहरता है परन्तु जो बात की चर्चा बार बार करता है वो परम मित्रों में भी फूट करा देता है नीति वचंद 17 का 9